Hello students, कैसे हो आप सभी? I hope सभी अच्छे होंगे। आज हम करेंगे Exercise 9.1 के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। ये जो मैं आपको करवा रही हूँ ये सारे के सारे क्वेश्चन क्या है, इम्पोर्टेंट है, तो प्लीज़ आप इसे स्किप मत करना और ये लास्ट ईयर एग्जाम में आ चुके हैं, ठीक है। और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम जो है अपनी, और हमें ये भी बताइए कि इसमें क्या आपको समझना है क्या नहीं, या किस क्वेश्चन में आपको कुछ दिक्कत है, तो ताकि हम उसको सोल्व कर सके, ठीक है। तो देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है वो है फिफ्थ का third part is the most important question. Two x की क्यूब प्लस में थ्री एक्स का square plus three x plus one is equal to में जीरो। आपको ये स्टेटमेंट गिवन है, ठीक है। अब हमें इसमें क्या करना है, इसे सोल्व करना है, तो कैसे करेंगे? आपको पहले ही बताया था, पहले तो यहाँ से टू रिमूव कर दो, फर्स्ट रिमूव टू। तो मैं क्या करूंगी, इसको डिवाइड करूंगी टू से, तो ये हो जाएगा थ्री बाई टू एक्स का स्क्वेयर प्लस में three by two plus one by two is equal to में जीरो। उसके बाद हमें क्या करना होता है, एच निकालना है, क्योंकि मुझे एक्स का स्क्वेयर क्या करना है, रिमूव करना है। तो एच कैसे निकलता है, माइनस का, माइनस का क्या होता है, ए वन अपॉन में ए नोड इंटू में एन। तो ए वन क्या है मेरे पास, ए वन तो मेरे पास ये है, तो ये माइनस का थ्री बाई टू हो गया, इंटू में ए नोड मेरे पास वन है और एन कितना है मेरे पास थ्री, तो ये थ्री से थ्री कैंसिल, कितना बच गया आपके पास, माइनस का वन बाई टू जो है वो मेरे पास बच चुका है। उसके बाद माइनस का वन बाई टू है, मैंने पहले भी बताया था कि जो नीचे होता है ना, नीचे अगर आपके पास नीचे टू है, ठीक है बेटा, अगर आपके पास नीचे टू है तो आपको टू, टू को इस रूट्स ऑफ द इक्वेशन से क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। इस इक्वेशन के रूट से आप टू की क्या करोगे, मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है। तो देखिए कैसे करेंगे हम इसके रूट्स की मल्टीप्लाई टू से, तो यहां पर करेंगे तो टू की पावर जीरो एक्स की क्यूब प्लस में थ्री बाई टू, फिर टू की पावर वन एक्स का स्क्वायर प्लस में थ्री बाई टू, टू की पावर टू एक्स प्लस में वन बाई टू और टू की power three is equal to में जीरो। तो ये तो वन हो गया मेरे पास, ठीक है। देखो ये मेरे पास क्या हो गया वन, तो ये हो जाएगा एक्स की क्यूब प्लस में टू से टू कैंसिल, थ्री एक्स का स्क्वायर प्लस में एक टू से एक टू कैंसिल, ये हो जाएगा सिक्स एक्स, एक टू से ये भी कैंसिल हो जाएगा, स्क्वायर टू बचा है जैसे, तो ये हो जाएगा फोर इज इक्वल टू में जीरो। तो मेरे पास ये स्टेटमेंट आ चुकी है, ठीक है। लेकिन मैंने बताया था जब भी आप टू से करते हो तो ये किसके अंदर ट्रांसफॉर्म हो जाती है, आप पहले ये लिखोगे वी मल्टीप्लाई, आपको ये चीजें लिखनी है, ठीक है, we multiply roots of equation by two. Roots जरूर लगाना है, ठीक है। अगर आप रूट्स नहीं लगाते हो तो आप सिंपल टू से मल्टीप्लाई तो ऐसे करते हो ना, टू से पूरी इक्वेशन की मल्टीप्लाई करते हो, ठीक है। लेकिन यहाँ रूट्स ऑफ द इक्वेशन की बात अगर हो जाती है तो आपको पहले टू की जीरो, टू की वन, टू की टू, टू की थ्री ऐसे करना है, ठीक है। And transform into y, transform into y, ठीक है। ये वाई के अंदर ट्रांसफॉर्म हो जाता है, तो वाई की क्यूब प्लस में थ्री वाई का स्क्वायर प्लस में सिक्स वाई प्लस में फोर इज इक्वल टू में जीरो। मैं ये समझाने के लिए एक बार ऐसे रखती हूँ ताकि आपको जब सेकंड स्टेप करूँ तब समझ आ जाए, ठीक है। एक बात और, जब आपने मल्टीप्लाई किया तो y की जगह पर ये इस y की क्या वैल्यू आई, टू से मल्टीप्लाई किया इसने आप x को, तो y इज इक्वल टू में क्या आ जाएगा, टू एक्स। उसके बाद आपको क्या करना होता है, माइनस वन घटाना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, by synthetic division method and transform into z, ठीक है। तो अब क्या हो गया, ट्रांसफॉर्म हो गई। अब हमें क्या करना है, इस y के अंदर से इस माइनस वन को घटाना है और z के अंदर ट्रांसफॉर्म करनी है। तो z इज इक्वल टू में क्या आ जाएगा, z की वैल्यू क्या आ जाएगी, y वाली में से आपने माइनस का वन घटाना है तो y प्लस में क्या हो जाएगा, वन। क्लियर है। तो z की वैल्यू y की जगह पर क्या था, टू एक्स, तो ये z की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू एक्स प्लस में वन, ठीक है। तो मैं क्या करूंगी, बाय सिंथेटिक डिवीजन मेथड लगाऊंगी इसके ऊपर वन थ्री और ये हो जाएगा सिक्स और ये हो गया फोर। आपको क्या करना है, माइनस वन से सिंथेटिक डिवीजन मेथड अप्लाई करना है। तो ये हो गया वन, माइनस का वन, टू, माइनस का टू, फोर और माइनस का वन करोगे तो माइनस का फोर इज इक्वल टू ये तो जीरो हो गया, ठीक है। उसके बाद फिर से हम करेंगे तो माइनस का ये माइनस का वन से मल्टीप्लाई तो माइनस का वन, वन, ये हो जाएगा आपका माइनस वन, ये थ्री। फिर से एक बार फिर अप्लाई करोगे तो ये तो हो गया वन, ये हो गया माइनस का वन, ये हो गया जीरो, ठीक है। तो देखो ये क्या बन जाएगा हमारे पास, ये बन गया जेड की क्यूब, ठीक है। अब स्क्वायर वाला हट गया तो प्लस में थ्री जेड और ये हट चुका है तो इज इक्वल टू में जीरो। सिर्फ मेरे पास ये स्टेटमेंट जो है वो आ चुकी है। अब देखिए जेड की क्यूब इज इक्वल टू में दिस ये आया मेरे पास, और मैंने आपको ये बताया कि जेड इज इक्वल टू में टू एक्स प्लस वन कैसे बना। अब हमें क्या निकालना है, मैं अगर इसमें से जेड कॉमन ले लूं तो मेरे पास क्या बच जाएगा, जेड का स्क्वायर प्लस में थ्री इज इक्वल टू में जीरो बच गया। जेड की एक वैल्यू तो मेरे पास क्या आ गई, जीरो, और जेड का square is equal to minus का थ्री, तो जेड की एक वैल्यू क्या आ जाएगी आपके पास, माइनस का रूट थ्री प्लस माइनस में, तो प्लस में three iota, root three iota और माइनस में रूट थ्री आयोटा, दो वैल्यू और आ चुकी है, ठीक है। अगर मैं इस जेड की वैल्यू इसके अंदर पुट कर दूं, ठीक है, जेड की वैल्यू को अगर हम पुट कर देते, जेड की जगह जीरो आया तो टू एक्स प्लस वन, ये इधर जाएगा तो minus one is equal to में टू एक्स, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस का वन बाय टू।
दूसरा ये वाली पुट करती हूँ तो क्या हो जाएगा आपका root three iota is equal to में टू एक्स प्लस में वन, तो ये हो जाएगा रूट थ्री आयोटा माइनस का one by two is equal to में एक्स की वैल्यू सेकंड निकालनी है तो ये क्या हो जाएगा माइनस का थ्री रूट थ्री आयोटा और ये इधर आके माइनस का one by two is equal to में एक्स। तो एक वैल्यू तो मेरे पास आ चुकी है आपके पास माइनस का three iota minus one by two, दूसरी आई है root three iota minus one by two और तीसरी क्या है माइनस का वन बाई टू। तो तीनों वैल्यू मेरे पास आ चुकी है। इस तरीके से ये क्वेश्चन जो है वो बिल्कुल इजी बन जाएगा। ठीक है, तो देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें हमें क्या करना है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन्थ में आपको क्या दिया हुआ है, एक्स की क्यूब माइनस में ट्वेल्व एक्स प्लस में एट इज इक्वल टू में जीरो। आपको आंसर जो है, जो रूट्स निकलेंगे वो इस फॉर्म में आने चाहिए। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन्थ में आपको क्या दिया हुआ है, एक्स की क्यूब माइनस में twelve x plus eight is equal to में जीरो। आपको आंसर जो है वो इस फॉर्म में लेके आना है। ठीक है, जब आपको आंसर इस फॉर्म में लेके आना होता है तब हमें, हम क्या करते हैं, देखिए सबसे पहले हमारा क्या काम होता है कि x is equal to में हमें क्या मानना होता है, u प्लस we. ठीक है, क्योंकि अब हमें इसमें से कुछ एलिमिनेट तो करना नहीं है, हमारे पास क्यूबिक फॉर्म गिवन है। तो हम क्या करेंगे, x is equal to में u प्लस वी मानेंगे, फिर हम क्यूबिंग बोथ साइड करेंगे। तो यहाँ पर आप क्या लिखोगे, x की क्यूब इज इक्वल टू में u की क्यूब प्लस में v की क्यूब प्लस में थ्री you we और u प्लस वी। ठीक है, तो यहाँ x की क्यूब हो जाएगा, इसकी जगह पर x रख सकते हैं, ये इधर आ जाएगा माइनस का three u v x plus minus का u की क्यूब और प्लस में v की क्यूब इज इक्वल टू में जीरो। अब ये वाली जो है इसके साथ हम क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे। हम यहाँ लिखेंगे कंपेयर बोथ इक्वेशन। ठीक है, तो देखो यहाँ पर माइनस का ट्वेल्व इज इक्वल टू में माइनस का थ्री you we, ये कैंसिल हो गया फोर, तो u v is equal to में कितना हो गया फोर। अब माइनस का यू की क्यूब प्लस में वी की क्यूब इज इक्वल टू में किसके बराबर है एट के, तो यू की क्यूब प्लस में वी की क्यूब इज इक्वल टू में माइनस का एट हो गया। ठीक है, उसके बाद हमें क्या करना होता है, इसको क्यूबिंग करना है क्योंकि यहाँ क्यूब है तो ये यू की क्यूब कर दोगे, वी की क्यूब, तो यहाँ पर भी फोर की क्यूब हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा आपके पास सिक्सटी फोर। ये आ गया आपके पास रूट्स। हम क्या करते थे, हम क्या कहते थे कि अगर लेट करते थे यू की क्यूब, अगर वी की क्यूब को हम क्या करते थे, लेट करते थे, लेट यू वी की क्यूब और यू की cube are the रूट्स ऑफ इक्वेशन, तो क्या होता था, टी का स्क्वायर माइनस में सम और फिर इंटू में टी प्लस में फिर product is equal to zero. T का स्क्वायर माइनस में सम क्या दिया हुआ है, माइनस का eight minus minus plus eight T, और प्रोडक्ट क्या है sixty four is equal to में जीरो। ठीक है, अब जो टी की वैल्यू निकलती थी वो मेरा किससे, माइनस का बी प्लस माइनस में रूट बी स्क्वायर माइनस में फोर ए सी अपॉन में टू ए। ठीक है, तो यहाँ पर जब आप वैल्यू पुट करोगे तो माइनस का एट प्लस माइनस में एट यहाँ पर आ गया। ठीक है, उसके बाद root three iota by two आ गया। एट हम क्या कर लेंगे, कॉमन ले लेंगे, तो माइनस का one by two plus minus में root three by two iota, ये हो चुका है। अब ये तो टी की वैल्यू आई है, ठीक है, ये रूट्स आ गए। इट मीन्स क्या है, यू की क्यूब जो है वो किसके बराबर है, एट माइनस का वन बाय टू प्लस में root three by two iota. दूसरा वी की क्यूब जो है वो किसके बराबर है, माइनस का वन बाय टू माइनस का root three by two iota. ठीक है, अब देखिए जब हमें इस तरीके से वैल्यू निकालनी होती है, इसमें आंसर अगर लेके आना है तो हम क्या करेंगे, इसमें अगर आपको आंसर लेके आना होता था तो हमें यू की क्यूब को आ, क्या है, ए प्लस में आयोटा बी की फॉर्म में जो चीज गिवन है, ए को हमें क्या लेट करना पड़ेगा, आर कोस थीटा, और बी को क्या लेट करेंगे, आर साइन थीटा। ठीक है, तो देखिए यू की क्यूब तो मेरे पास आ गया ना, ए प्लस में आयोटा बी आ गया, और वी की क्यूब किसके बराबर आ गया, ए माइनस में आयोटा बी। ये वाली जो चीज है ये मेरी बी हो जाएगी और ये वाली चीज मेरी ए हो जाएगी। ठीक है, तो मेरे पास यहाँ पर मैं क्या करूंगी, ए इज इक्वल टू में R cos theta, B is equal to में आर साइन थीटा। ठीक है, अब ए क्या है मेरे पास, माइनस का एट बाय टू, तो यहाँ पर हम आ, क्या लिखेंगे, माइनस का आ, ये मेरे पास ए है, इसको मल्टीप्लाई करने की भी जरूरत नहीं है, सीधा ले लो कि ए जो है वो माइनस का वन बाय टू है, ये हमें माइनस का वन बाय टू रख दिया, तो ये कितना हो गया, आर कोस थीटा हो गया। ठीक है, इसी तरीके से बी की जगह पर क्या रख देंगे हम, रूट थ्री बाय टू हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, आर साइन थीटा। ठीक है, अब मैं क्या करूंगी, इन दोनों का स्क्वायर कर दूंगी। आप यहाँ पर लिखोगे फर्स्ट इक्वेशन है, मान लीजिए ये सेकंड इक्वेशन है, squaring square first and second equation and add both. ठीक है, तो हम क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे, तो आर का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, बाहर कॉमन ले लिया कोस स्क्वायर थीटा प्लस में साइन स्क्वायर थीटा। इसी तरीके से इन दोनों का स्क्वायर हो जाएगा तो वन बाय फोर प्लस में थ्री बाय फोर, तो ये तो वन हो गया, तो आर का स्क्वायर इज इक्वल टू में फोर बाय फोर वन हो गया, तो आर की वैल्यू क्या हो जाएगी मेरे पास, वन हो गई। आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन। अब आर की वैल्यू वन आने के बाद हमें क्या निकालना होता था, थीटा की वैल्यू निकालनी है। तो मैं क्या करूंगी, यहाँ पर वन पुट कर देती हूँ, ठीक है, किसी के अंदर भी पुट कर सकते हो। तो आप क्या लोगे, r cos theta is equal to minus का वन बाय टू, यहाँ वन पुट किया तो cos theta is equal to में माइनस का वन बाय टू आ गया, ठीक है। तो माइनस का वन बाय टू है तो इसका मतलब थीटा की वैल्यू मेरे पास क्या है, टू पाई बाय थ्री आ जाएगा। थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे पास, टू पाई बाई थ्री। अब ये थीटा की वैल्यू आ गई बेटा मेरे पास टू पाई बाई थ्री। अब तो मेरा क्वेश्चन ही सॉल्व हो गया, अब तो मुझे सीधा ही फॉर्मूले के अंदर रखना है। आपको पता है कि you cube किसके बराबर था मेरे पास, एट, ठीक है, और माइनस का वन अपॉइंट टू को हमने क्या माना था, आर कोस थीटा, ठीक है, और इसको क्या माना था, आर साइन थीटा, ठीक है, आयोटा भी साथ में था, ठीक है। तो अब देखिए एट आर को मैं बाहर कॉमन ले लेती हूँ, क्या बच गया, कोस थीटा प्लस में आयोटा साइन थीटा। तो एट आर वन है तो एट कोस थीटा की वैल्यू, कोस थीटा की जगह पर क्या लिख सकती हूँ, two pi by three plus में आयोटा और साइन, ठीक है, साइन थीटा की जगह पर क्या आ सकता है, two pi by three. Clear है। अब ये क्यूब जो है ना वो मुझे वहां लेके जाना है, ठीक है, देखो कैसे। अब देखिए नेक्स्ट जो स्टेप होता था आपका, उसमें आपको क्या करना होता था, थीटा जो है वो आपको ट्रांसफॉर्म करना है किसके अंदर, theta plus two n pi के अंदर। आपको थीटा को किसके अंदर ट्रांसफॉर्म करना होता था, theta plus two pi two n pi के अंदर। तो हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ पर जो मेरे पास थीटा आया है, यू की क्यूब इज इक्वल टू में एट कोस थीटा प्लस में अयोटा साइन थीटा जो आया है, इसको ट्रांसफॉर्म कर देंगे। यू की क्यूब इज इक्वल टू में एट कोस थीटा प्लस में two n pi plus iota sine theta plus में टू एन पाई, ठीक है। और ये पूरे की पावर क्या है, यू की क्यूब अभी नहीं किया, यू इज इक्वल टू में क्यूब कर देंगे, ये उधर चला जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा आपके पास, ये तो टू बच जाएगा, और कोस थीटा प्लस में two n pi plus iota sine theta plus में टू एन पाई, ठीक है। ये पूरे की पावर क्या हो जाएगी, वन बाय थ्री, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, हमें डी मोरविज थ्योरम लगानी है, ठीक है। डी मोरवीज थ्योरम। उसके अकॉर्डिंग क्या होता था कि वन बाई थ्री जो पावर होती थी वो आगे आ जाएगी। तो u is equal to में कितना बच गया मेरे पास, टू इंटू में कोस, ठीक है, यहाँ पर थीटा है तो थीटा की जगह पर क्या आ जाएगा, ये वन बाई थ्री नीचे आ जाएगा, तो थीटा प्लस में two n pi by three plus में iota sine two n pi plus में थीटा बाय थ्री, ठीक है। अब u की वैल्यू मेरे पास ये आ चुकी है। अब मुझे v की वैल्यू भी निकालनी है। V की वैल्यू में सिर्फ यहाँ माइनस था और सेम था, तो मैं क्या कर दूंगी, टू कोस थीटा प्लस में two n pi by three minus का iota sine two n pi plus में थीटा बाय थ्री, ठीक है। ये आगे पीछे करके लिख सकते हो, इसमें कोई वो नहीं है, टू प्लस थ्री लिखो चाहे थ्री प्लस टू लिखो, एक ही बात है, ठीक है। U और v की वैल्यू आ चुकी है। अब हम क्या करेंगे, x की जगह पर हमें क्या करना है, u प्लस we रखना है, ठीक है, जो हम लेके चले थे। अगर मैं इन दोनों को रखती हूँ, इन दोनों को ऐड करती हूँ, तो ये वाली चीज कैंसिल, क्या बच जाता है, ये तो कितना हो जाएगा फोर, ये कितना बच जाएगा cos two n pi plus में थीटा बाय थ्री, ठीक है। ये तो मेरे पास किस चीज की वैल्यू आ चुकी है, x की वैल्यू एक आ चुकी है। अगर मैं यहाँ पर x की वैल्यू मुझे तीन निकालनी है, तो x की वैल्यू मैं क्या करूंगी, एक बार आ, x की वैल्यू निकालने के लिए यहाँ n की वैल्यू मैं क्या कर सकती हूँ, जीरो रख सकती हूँ, ठीक है। क्या रख सकती हूँ, जीरो रख सकती हूँ। तो जीरो रख दो, वन रख दो और टू रख दो, चाहे कुछ तीनों में से कोई भी वैल्यू आप रख दो, तो आपकी जो है x की वैल्यू निकल जाएगी। तो देखो हम तीन ही वैल्यू रखेंगे क्योंकि मुझे तीन ही वैल्यू निकालनी है, तो मैं यहाँ रखती हूँ, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, फोर कोस, जब यहाँ जीरो रखूंगी, ठीक है, यहाँ जीरो रखूंगी तो सिर्फ और सिर्फ मेरे पास ये बचेगा, ठीक है। तो ये क्या हो गया, थीटा बाय थ्री। सेकंड में फोर कोस वन रखा तो two two pi plus theta by three. Second में फोर कोस टू रखा तो ये हो जाएगा फोर पाई प्लस में थीटा बाय थ्री, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए x की वैल्यू क्या आई, फोर कोस थीटा की जगह पर हमने क्या निकाला था, थीटा जो था वो मेरा निकला था टू पाई बाय थ्री, तो मैं यहाँ रख सकती हूँ, तो यहाँ हो जाएगा टू पाई बाय थ्री, तो थ्री एक और है तो थ्री थ्री जा नाइन, ठीक है। Four cos two pi plus में two pi by three upon में थ्री, ठीक है। Second four cos four pi plus में two pi by three by three, तो देखो एक वैल्यू तो यही रहेगी four cos two pi by nine, दूसरी जो है वो फोर कोस ये हो जाएगा थ्री, ये हो जाएगा तीन दूनी छः, छः और दो आठ, तो ये हो जाएगा आठ पाई बाय नाइन। ये कितना हो जाएगा, तीन चौक बारह, बारह और दो चौदह, तो ये हो जाएगा four cos fourteen pi by nine. तो ये तीनों वैल्यू जो है वो मेरे पास आ चुकी है, यही मुझे आंसर निकालना था, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन जो है वो सोल्व करना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्वेश्चनों को जो है आप सोल्व करेंगे, आपके आंसर जो है वो ऑटोमेटिक जो है निकलते चले जाएंगे। आज हम इतना ही करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ मिलते हैं। तब तक सभी बच्चे लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you, have a nice day, bye bye, take care.